इस बात करते रहे उस बाद को उसको अगे बहुते से अपने विभाद को अधिकारियों को लगातार निर्देशित करते रहे उसी का प्रड़ाम है कि आज हमारी यह हुआी सेवा ताराम हो रही है भारेश सरकार के यह सब्सक्री नागरी गोडिया नियुमिस्पात मंत्री पूर्व विधायक आधनी चंद्रापंत जी, एवं भारती जंता पाटी के जिलाज़ा पूर्व विधायक पूर्व विधायक आधनी चंद्रापंत जी, भाई गिरीज जोशी जी, सामने बैठे हुए हमारे नगरपालिका के चेर्मेन, भाई पूर्व में राजिंदर रावद जी, गोविन तिल्खवाल जी, फ्लाइविक के राजीर सर्मा जी और वहां पर मंतालय में उपस्तित हमारे संजय जी जिन्नोंने इस सेवा को चलवाने में क्योंकि पूरा स्योंजन उनिका है, और सभी उपस्तित हमारे सभी अधिकारीगर्ण, सभी मंचाल सीन, सलेज बगुली जी जिनका लगातार इस पूरे कारिकरम को साथ में हमारे संजय गुंजयाल जी, यहां पर उपस्तित सभी हमारे, मेरे सभी बड़े बुजुर्द सभी उपस्तित, माताएं, बहनें, सभी मेरे नौजवान साथ क्यों, उपस्तित, मीडिया के मित्रों, मैं सबसे पहले तो बहु परतिशीत और लंबे समय से, जिसका हम सब को इंतजार था, आज सेवा वो प्रारब हो गई है, उस हैली सेवा के प्रारब होने पर, मैं आप स और केंद्री नागरी गुडियन मंत्री, आजनी जोत्रिया दिते सिंधिया जी का, दिल की गहराईयों से, आभार गर्त करता हूं, कि ये सेवा, बहुत ही, कनेक उल्जयनों के बाद, अनेक कट्नाईयों के बाद, बहुत सारी टेक्निकल, बहुत सारी अन्य आप्चारिक्त को पूरा करते हुए आज शुरू हो रही है, आप सभी जानते हैं, हम सब लोग जानते हैं कि उत्राखंड हमारा धार्मे के और प्रेटन की द्रिस्ति से, बहुत ही महत्तपून राज्य है, और राज्य सरकार के परियासों से, सरदालों को और प्रियाटकों को, राज्य के अंदर आवागमन की हर सुविधा मिले हर प्रकार से उनका यहां के देवदर्शन यहां के हमारे धार्मिक इस्तानों का हमारे सीमान खित्रों का जो ऐसे हमारे परेटकों के लिए इस्तान हैं उन इस्तानों पर आना जाना बहुत आसानी से हो सहस्ता से हो सरलता से हो उसमें अ आदनी जुत्रिया जित्तिजी कह रहे थे कि जहरादून से यहाना 11 गंटे, 11 गंटे तो तब हुआ जब आल वेदर गूटे बन रही है, और उससे पहले तो लगवग 17 गंटे और कभी-कभी 20 गंटे से भी अधिका समय लग जाया करता था, पिथोड़ा गवर से जहरादून पॉस्ने में, जहां आपकी पढ़ा हुई, बहुत लंबा सफर और एक दिन क्या 24 गंटे तक जो है, लोगों को सफर में ही रहना पड़ता था, हम सब जानते हैं, भाईयो वहनो, चौली गरांट एयरपोर्ट को अंतरास्ती इस्तर का बनाने का पुरा प्रियास हो रहा है, आज़नी प्रधान मंतरी जी के मारुसन में, जूत्रा रिष्टी के मिर देशन में, लगातार उस पर काम चल रहा है, पिसले वर्स भी एक टर्मिनल का उद्धाटन आपने यहां पर आकर किया था, और अभी उस पर विस्तार का काम लगातार तेजी से चल रहा है, इसके पूरा कर लिया गया है पूरुब में हमने जॉली गरांट एयरपोर्ट से दहरादून अलबड़ा तिठड़ागर के मद्दे जिसके बारे में अभी आधनी जुत्रिया जिस्ती जी ने यहां पर बताया मद्दे हिली सेवा की सुरुवात की थी उसको भी नेमित करने की हमारी युद्ना है निकट भुष्ची में चिन्याली सोड़ो गोचर से छोटे एयरकाट की सिवाओं को सामिल करने के संब्द में भी हम काम कर रहे हैं लगातार हमारा प्रियास इस लिसा में चल रहा है भायो बहनों आप सब को पता है हमारे प्रधान मंत्री जी देश के पहले ऐ आप सब के मद्ध्य आए और उसके बाद उनके आने के बाद लगातार यहां पर परेटकों की जिग्यासा और आने का उनका आकस्तन लगातार बढ़गा है चाहे हो आदी केलास हो जागेश्वर धाम हो इन इस्तानों पर परेटक बड़ी संख्या में आ रहे हैं जागेश् सेवा के शुरू हो जाने के बाद यह काम भी बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा और क्यों पिथोड़ागण थी नहीं पिथोड़ागण के आस पास और यहां के लोगों को भी वह जो कटनाइया होती थी उन कटनाइयों का सामना नहीं करना पड़ेगा हमारे लिए हर्स का विस है कि हमारे प्रधान मुत्री जी उप्राखंड के जो परेटग इस्तल है जो हमारे बाइब्रेंट विलेज है ऐसे अनेक इस्तान है चाहे हूँ आज केदारखंड के अंदर चार धामों से जुड़े हुए इस्तान हो या मानसखंड के अंत्रगत आने वाले इस्तान हो उन सभी इस्तानों को आज देश दुनिया के अंदर नहीं पहचान दिला रहे हैं और उनके नितुत्म में वो काम हो रहा है जो देश की आजादी के बाद कभी नहीं हुआ भूतों न भहुश्यती मुझे पुरा विश्वास है कि हवाई सेवा का सच्चालन जन्तत पिथोड़ा करके परितन को बढ़ावा देने के लिए यहां के लोगों के सुमिधाओं के लिए उनकी सफर आसान करने के लिए मील का पत्थर साबित होगी साथी साथ अभी चूकि हमारे यहां पर हवाई सेवाओं में अधनी जोत्रिया देते जी लगातार हमारी बात को बहुत परमुटा देते हैं हमारा भी हांसला और हिम्मत दिशीले बढ़ती है कि हम जब भी उनसे कोई बात करते हैं जब भी कोई निवेदन करते हैं अमरोग करते हैं, तो वो सहस्ता से लेकर अपनी प्रात्मिकताओं में उसको रखते हैं और उसको स्विकृति प्रदान करते हैं, यह हमारा फरोश्तान भी होता है, हमारा होसला भी बढ़ता है, तो मैं यह जरूर कहना जाता हूँ कि अभी जो यह सेवा तीन दिन के लिए बयाली सीकर भी यहां के लिए चलेगा, तो निश्चित रूप से यहां पर काफी बड़ी संख्या है, यह जूकि हमारा सीमान शेत्र भी है, यहां पर सेना का भी, हमारे पैरा मिलेट्री फोर्सोंस का भी, बहुत बड़ा केंद्र भी है, आना जाना है, केंद्री करमचारि हो, चाहे राज्जी के करमचारि हो, राज्जी के जन हो, सभी का आवागमन लगातार रहता है, इसलिए सेवा निरंतरता से चलनी चीए, और हमारा प्रियास होगा, कि आज दहरादून पिथोड़ागर की सेवा प्रारंब हो गई है, आने वाले समय में हमारी होगा और साती साथ, जहां आप दहरादून हवाई अड़े का विस्तार कर रहे हैं, लगातार आपके निर्देशन में प्रयास का काम चल रहा है, पंतनगर एयरपोर्ट का भी अंतरास्ती स्तर का अड़्ड़ा बनने की दिसा में आगे बढ़ रहा है, पिथोड़ागर भी जो है उस जिसा में उससे जुड़ा हुआ है, तो यहां पर जो रातरी का लिन लेंडिंग है, नाइट लेंडिंग, उस नाइट लेंडिंग की सुविदा भी यहां पर हो जाएगी, तो आने वाले समय में किसी भी इस तर पर जब परेटन तेजी से बढ़ेगा, मानस खंड की यात्रा 12 मेने चलेगी, तो यात्रियों को बहुत आसान होगा, यहां के लोगों को भी बहुत आसान होगा, मैं आपका फिर से एक बार यहां पर सुदूर वती छित्र, पिथोडागर से, उत्राखंड की देवतिले जन्ता की तरफ से, पिथोडागर की जन्ता तरफ से, आपका आदणी प्रधान मंत्री जी का हरदय से धन्यवात करते हुए है, और एक बार पिथोडागर से, जवर्डी गरांट एरपोर्ट की मद्निमी सिवा प्रारण होने पर,